Hello students, welcome to Tiwari Academy. तो देखिए, अब हम प्रश्नावली 11.4 को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले प्रश्न को यहां पर हम पढ़ लेते हैं। आपको बोला गया है कि निम्नलिखित में अतिपरवलयों के शीर्षों, नाभियों के निर्देशांक, उत्केंद्रता और नाभिलंब जीवा की लंबाई आपको ज्ञात करनी है। और देखिए, आपके पास जो अतिपरवलय का समीकरण है वो एक्स स्क्वायर बटे सोलह माइनस वाई स्क्वायर बटे नौ बराबर एक। तो देखिए, सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, एक जनरल अतिपरवलय के बारे में समझ लेते हैं, फिर हम इस प्रश्न पर धीरे धीरे आएंगे। तो देखो, सबसे पहले हमारे पास अतिपरवलय का कोई भी व्यापक समीकरण जो होता है वो होता है एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक। अब यहां पर इसको समझते हैं तो ये हमारे पास एक अतिपरवलय है। अब हो सकता है कि हमारे पास दूसरा एक अतिपरवलय और हो सकता है इसी के जैसा, वो हो सकता है एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर माइनस एक हो जाए। तो क्या अंतर हमें यहां पर दिख रहा है कि यहां पर एक लिखा है और यहां पर माइनस एक लिखा है। इसको लिखने का एक तरीका और हो सकता है, जो कि हो सकता है वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक। तो आप देख रहे हो दोनों बिल्कुल सेम ही है, बस आपने इसका माइनस इधर बाईं तरफ पक्षांतर करके थोड़ा सरल कर दिया। तो हमारे पास दो तरीके के अतिपरवलय हो सकते हैं, एक तो ये वाला हो सकता है जो मैंने बाएं पक्ष में लिखा है और एक दायां वाला। ये दोनों समीकरण एक ही अतिपरवलय हैं, ध्यान रखें। तो दो अतिपरवलय हो सकते हैं। तो यहां पर आपको देख रहे हैं कि ये जो अतिपरवलय लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर बटे सोलह माइनस वाई स्क्वायर बटे नौ बराबर एक, ये बाएं तरीके का अतिपरवलय दिख रहा है क्योंकि एक्स स्क्वायर के जो संग में है वो धनात्मक है और देखो यहां पर एक है, तो देखो यही पहला बाएं पक्ष में जो अतिपरवलय है वही हमें दिख गया। तो अभी मैं केवल बाएं पक्ष वाले अतिपरवलय को समझा रहा हूं, दाएं में जो लिखा है, इधर जो लिखे हैं वो हम अगले प्रश्नों में सीखेंगे, आगे आने वाले प्रश्नों में। तो सबसे पहले तो समझिए कि जब आपके पास इस तरीके का अतिपरवलय होता है तो इसको हम नॉर्मल कुछ भी नहीं बोलेंगे, केवल अतिपरवलय बोलते हैं। अब सबसे पहले अगर मैं एक ग्राफ बनाऊं यहां पर एक्स अक्ष और वाई अक्ष साथ में लेकर, तो ये हमारे पास देखिए आ गई, मान लीजिएगा वाई अक्ष हो गई और ये हमारे पास एक एक्स अक्ष हो गई। अब यदि हम ग्राफ बनाएं तो देखिए ग्राफ किस तरीके का आएगा, ये ग्राफ कुछ इस तरीके का आपके पास आता है, इसी तरीके से इधर भी आ जाएगा। तो इनको हम अतिपरवलय की दो शाखाएं बोलते हैं, अर्थात दो ब्रांच होती हैं अतिपरवलय की, एक ब्रांच ये वाली है और एक ब्रांच ये वाली है। अब यहां पर देखो ये बिंदु होता है अतिपरवलय का केंद्र। तो मैं अभी किसके लिए लिख रहा हूं, मैं इसको रफ कर देता हूं बेसिकली जो दाएं पक्ष में लिखा है, क्योंकि मैं इसको अब आगे आपको समझाऊंगा। इसमें तो अब मैं आपको केवल बाएं पक्ष में जो अतिपरवलय लिखा है उसके लिए समझा रहा हूं।
तो यहां पर एक एक करके जो जो हम आपको समझाते जा रहे हैं उसको लिखते रहेंगे। तो सबसे पहले तो केंद्र समझ में आया, केंद्र आपके पास हो गया मूल बिंदु जीरो कॉमा जीरो। केंद्र कैसे पता लगता है, ध्यान रखो ये आपके पास एक्स स्क्वायर जो लिखा हुआ वो इस तरीके से लिखा है, एक्स माइनस जीरो का होल स्क्वायर बटे A square minus Y minus zero का होल स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर एक, ये लिखा है, इसलिए जीरो ये है और जीरो ये है, तो जीरो कॉमा जीरो केंद्र हो गया। अगर ये होता है एक्स माइनस एच का होल स्क्वायर बटे A square minus Y minus K का होल स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर एक, तो केंद्र एच कॉमा के हो जाता। अब इसके बाद बात आती है कि यहां पर आपके पास जो शीर्ष के निर्देशांक होंगे वो क्या क्या होंगे। तो देखो जो शीर्ष के निर्देशांक होते हैं उनको समझ लेते हैं। शीर्ष के दो निर्देशांक होंगे, एक तो देखो ये शीर्ष होता है और एक ये होता है शीर्ष। चूंकि यहां पर आप देख रहे हैं कि एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर ये धनात्मक चिन्ह वाला पद है, तो यहां पर जो शीर्ष होते हैं वो एक्स अक्ष पर होते हैं, क्योंकि एक्स वाला पद धनात्मक है। अगर वाई वाला धनात्मक आएगा, जो कि मैं आगे आपको समझाऊंगा, उसमें वाई अक्ष पर शीर्ष आएंगे, मैं आपको आगे बताऊंगा। तो शीर्ष आपके पास ये आएंगे। अगर इनके निर्देशांक की बात करें तो इसका निर्देशांक होगा ए कॉमा जीरो और इसका निर्देशांक होगा माइनस का ए कॉमा जीरो। ये हमको समझ में आ गया, अर्थात शीर्ष के निर्देशांक समझ में आ गए, plus minus A comma zero होंगे। फिर बात आती है कि यहां पर नाभियां कितनी होंगी और उनके निर्देशांक क्या क्या होंगे। तो यहां पर भी जिस तरीके से दीर्घवृत्त में दो नाभियां होती हैं, यहां पर भी दो नाभियां होती हैं और उनके निर्देशांक होंगे plus minus A E comma zero. तो देखो ये एक नाभि होगी, इसको मान लीजिएगा मैं एस बोलता हूं, इसके निर्देशांक होगा ए ई कॉमा जीरो, और ये दूसरी नाभि होगी जिसको मान लीजिएगा मैं एस डैश बोलता हूं, तो ये आ गई minus A E comma zero. मैं इनके नाम भी रख देता हूं शीर्षों के। फिर उसके बाद जब ये आपके पास आ गया तो आप एक बात ये गौर कर रहे होगे कि ए देखो इतनी दूरी है और ए ई यदि दूरी की बात करूं तो ए ई इतनी दूरी है, इसका मतलब ए ई बड़ा है ए से, क्योंकि ए ई वाला निर्देशांक दाईं तरफ है ज्यादा, तो इसका मतलब ए ई यदि ए से बड़ा है तो ई हमेशा एक से बड़ा होना चाहिए। तो आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि अतःपरवलय की उत्केंद्रता जो होती है वो हमेशा एक से बड़ी होती है। इसको आप निश्चिंत होकर याद कर लें, काफी महत्वपूर्ण बात है ये, काफी प्रतियोगी परीक्षा में डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि किस सांकव परिच्छेद की उत्केंद्रता एक से बड़ी होती है, तो आप डायरेक्ट वहां बता देंगे अतःपरवलय की। अब यहां पर उत्केंद्रता के लिए भी फॉर्मूला होता है, तो उत्केंद्रता के लिए फॉर्मूला होता है ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस, अब यहां पर देखो आपको इससे मतलब नहीं है बड़ा छोटा कौन सा है, आपको इससे मतलब है कौन सा धनात्मक है, तो ए स्क्वायर वाला पद धनात्मक है तो उसको हम हर में लिखते हैं, तो ये आ गया बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर करके, तो ये उत्केंद्रता आपके पास आ गई। तो अभी आपने क्या सीख लिया, केंद्र सीख लिया निकालना, शीर्ष नाभियां उत्केंद्रता निकालना सीख लिया। अब यहां पर हम बात करते हैं कि आखिरकार हमारे पास नाभिलंब जीवा की लंबाई कितनी आएगी, तो नाभिलंब जीवा की लंबाई भी देख लेते हैं।
देखिए नाभिलंब जीवा बोलें या नाभिलंब की लंबाई वो फिक्स रहेगी, क्योंकि ये आपके पास एक्स अक्ष पर इसकी नाभियां हैं, अर्थात फॉर्मूला टू बी स्क्वायर बटे ए के बराबर ही आपके पास यहां पर रहेगा। तो नाभिलंब समझ लेते हैं आखिर होते क्या हैं। तो नाभिलंब होते हैं जो अक्ष होती है परवलय की, उसके लंबवत तथा नाभि से जाने वाली रेखाएं। तो ये देखो आपके पास नाभिलंब है, ये एक नाभिलंब ये बना दिया और दूसरा नाभिलंब आपने देखो ये बना दिया। तो दो नाभिलंब आपको दिखाई दे रहे हैं, एक तो ये वाला नाभिलंब और एक ये वाला नाभिलंब, दोनों की लंबाई हमेशा बिल्कुल सेम रहती है, जो कि इस केस में टू बी स्क्वायर बटे ए के बराबर आएगी। अब यहां पर जैसे दीर्घवृत्त में हमारे पास दीर्घ और लघु अक्ष होती थी, यहां पर हमारे पास अनुप्रस्थ और संयुग्मी अक्ष होती है। तो मैं यहां पर लिख देता हूं अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई, अर्थात अनुप्रस्थ अक्ष भी लिख सकते हैं इसे हम, और एक हमारे पास आएगी संयुग्मी अक्ष की लंबाई। तो पहले तो मैं केवल लिख देता हूं उनको, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आखिर वो होती कितनी है और कैसे हमने पता किया। तो संयुग्मी अक्ष की लंबाई, अब देखो यहां पर जो ए स्क्वायर वाला पद है वो धनात्मक है, देख सकते हैं। इसका मतलब जो ये वाली अक्ष होगी, मतलब ए से ए डैश के बीच की दूरी होती है, वही हमारे पास अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई होती है। तो ए से ए डैश के बीच की दूरी आपको टू ए मिल जाएगी बहुत आसानी से। तो ये टू ए होती है अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई, और संयुग्मी अक्ष की लंबाई टू बी होती है। अब कोई छात्र ये बोल सकता है कि संयुग्मी अक्ष किधर है, ये तो हमें दिखाई नहीं दे रही। तो संयुग्मी अक्ष ऐसे आपको नहीं दिखाई देगी, लेकिन अगर आप निर्देशांक लिखना चाहोगे तो एक निर्देशांक देखो यहां पर यह आएगा बी और एक आएगा यहां पर बी डैश। बी डैश के निर्देशांक आएंगे जीरो कॉमा माइनस बी और बी के निर्देशांक आएंगे जीरो कॉमा बी। तो इनका कोई वैसा यूज नहीं है क्योंकि यहां से परवलय जा नहीं, अतिपरवलय जा नहीं रहा, लेकिन इस तरीके से ये दो निर्देशांक होते हैं। तो बी और बी डैश इनके बीच की दूरी को संयुग्मी अक्ष की लंबाई बोलेंगे, जो कि टू बी हो जाएगी। तो अब देखो यहां पर आपने हमने क्या किया कि समझ लिया एक एक पॉइंट की क्या क्या होता है और कैसे कैसे हम निकालते हैं। अब हम प्रॉपर क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन में जो आपको अतिपरवलय दिया हुआ है वो है एक्स स्क्वायर बटे सोलह माइनस वाई स्क्वायर बटे नौ बराबर एक। तो मैंने देखिए ये लिख दिया। अब आपका काम है आप तुरंत इसे एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक से तुलना करोगे। तो ए स्क्वायर देखिए सोलह के बराबर आ गया और बी स्क्वायर नौ के बराबर आ गया, अर्थात आपके पास देख सकते हैं ए का मान तो चार आ जाएगा और बी का मान तीन आ जाएगा। अब देखते हैं आपको क्या क्या निकालना है। सबसे पहला बोला गया था शीर्षों के निर्देशांक आपको निकालने हैं। आपको ये समझ में आ रहा है कि ये हमारे पास एक्स स्क्वायर वाला पद धनात्मक है, अर्थात हमारे पास ये जैसा हमने आपको जनरल अभी समझाया बिल्कुल वैसा ही अतिपरवलय है। तो शीर्षों के निर्देशांक यहां पर आपके पास हो जाएंगे plus minus A comma zero. तो इस तरीके से ए का मान अब आप यहां लगा दो तो ये आ जाएगा, दो शीर्ष होंगे, एक तो प्लस चार कॉमा जीरो और एक आएगा माइनस का चार कॉमा जीरो।
शीर्ष आ गए। अब फिर बात आती है कि ए और बी यदि पता लग ही गए तो हमें उत्केंद्रता भी निकालनी चाहिए, तो ई बराबर यह आ जाएगा अंडर रूट में वन प्लस बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर। तो ई बराबर यहां पर ध्यान रखें प्लस होता है, दीर्घवृत्त में माइनस होता था, और यहां पर बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर को बड़े छोटे से नहीं देखते, यहां पर हम इससे देखते हैं कि कौन धनात्मक चिन्ह के साथ था और कौन ऋणात्मक चिन्ह के साथ था। इन बातों पर आपको ध्यान रखना होगा। तो ई बराबर देखिए अंडर रूट में वन प्लस बी स्क्वायर देखिए नौ हो जाएगा और ए स्क्वायर सोलह आ गया। तो इस तरीके से अगर आप गौर करोगे तो ई बराबर देखिए आपके पास पच्चीस बटे सोलह आ गया अंडर रूट में, तो ई का मान पांच बटे चार आ जाएगा, अर्थात उत्केंद्रता आ गई। अगर आपके पास उत्केंद्रता आ गई तो अब देखिए आप नाभियों के निर्देशांक बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। दो नाभि हमने आपको बताई हैं, वो होंगी plus minus A E comma zero. तो देखो plus minus A E comma zero होगी तो ए का मान चार है, ई का मान पांच बटे चार है, तो गुणा करने पर पांच आएगा, तो प्लस माइनस पांच कॉमा जीरो आ जाएगा। अर्थात दो नाभियां हो गई, एक प्लस पांच कॉमा जीरो और एक आएगी माइनस का पांच कॉमा जीरो। फिर उसके बाद जब हमने ये निकाल लिया तो उसके बाद हम बढ़ते हैं उत्केंद्रता पर। उत्केंद्रता हमने आपको निकाल के दिखाई दी, पांच बटे चार आई थी। अब नाभिलंब जीवा की बात करते हैं कि आखिर उसकी लंबाई कितनी है। तो नाभिलंब जीवा की लंबाई या हम बोल सकते हैं नाभिलंब की लंबाई, तो वो फॉर्मूला अभी आपको बताया हमने कि वो होता है टू बी स्क्वायर बटे ए के बराबर। तो देखो दो बी स्क्वायर का मान कितना है हमारे पास, नौ है, और ए का मान चार है। तो इस तरीके से अगर आप देखो तो दो से ये चार दो बार कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास नाभिलंब की लंबाई हो जाएगी नौ बटे दो इकाई। तो आप देख रहे हैं एक एक करके हमने सभी भागों को आसानी से हल कर दिया है। अब देखिए प्रश्न संख्या दो पर आते हैं। तो इस परवलय में, सॉरी इस अतिपरवलय में आपको शीर्षों, नाभियों के निर्देशांक, उत्केंद्रता और नाभिलंब जीवा की लंबाई ही ज्ञात करनी है। लेकिन यहां पर आप देखो अतिपरवलय का समीकरण है वाई स्क्वायर बटे नौ माइनस एक्स स्क्वायर बटे सत्ताईस बराबर एक। तो अब यहां पर आपको थोड़ा गौर करना है कि कैसे हम इस अतिपरवलय को समझेंगे। तो अभी देखो पहले प्रश्न में मैंने आपको समझाया था दूसरे तरीके का अतिपरवलय, यहां पर देखो वाई स्क्वायर वाला धनात्मक है। तो अब इसको समझ लेते हैं। जब भी आपके पास वाई स्क्वायर बटे b square minus x square बटे ए स्क्वायर बराबर एक, इस तरीके से अतिपरवलय लिखा होगा। तो यहां पर देखो मैं क्या कर रहा हूं, कुछ हो सकता है किताबों में एक्स स्क्वायर के नीचे बी स्क्वायर लिख दें, यहां पर मतलब धनात्मक वाले को हमेशा ए स्क्वायर ही लिखें, यहां पर मैंने इस तरीके से लिख दिया। तो आप कोई सा भी लिखें, लेकिन कंफ्यूज ना हो, कोई भी एक तरीका ही अपनाएं, किसी से भी समझें। तो अब मैं क्या करता हूं, यहां पर सबसे पहले तो एक जनरल मतलब इस वाले अतिपरवलय के लिए आपको समझाता हूं फिगर बनाकर। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक्स अक्ष और वाई अक्ष बना लेते हैं। तो देखिए ये हमारे पास हो गया वाई अक्ष और ये हमारे पास हो गया एक्स अक्ष।
अब ये कैसा अतिपरवलय बनता है, देखने में कैसा फिगर बनेगा इसका, तो उसको समझ लेते हैं। ये अतिपरवलय बनता है हमारे पास कुछ इस तरीके से, एक ब्रांच ये आएगी मतलब एक शाखा, और दूसरी शाखा आपके पास कुछ इस तरीके की आएगी। तो दो शाखाएं होती थी, हमने आपको पिछले वाले अतिपरवलय में भी समझाया था, लेकिन इसमें जो दो शाखाएं होती हैं वो कुछ इस तरीके से होती हैं। अब यहां पर समझते हैं कि उसको तो हमने अतिपरवलय ही नाम दे दिया था। अब ये एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक का संयुग्मी अतिपरवलय हो गया, तो इसको हम संयुग्मी अतिपरवलय का नाम देते हैं। फिर अब देखिए यहां पर हम एक एक करके फिर समझ लेते हैं। केंद्र हमारे पास ये मूल बिंदु ही रहेगा जिसके सापेक्ष हमारा ये पूरा ग्राफ सममित होता है। तो केंद्र हमको समझ में आ गया, मूल बिंदु हो गया, तो मैंने केंद्र लिख दिया मूल बिंदु अर्थात जीरो कॉमा जीरो। फिर उसके बाद बात आती है शीर्षों की। तो शीर्ष अब देखिए आपके पास ये आ जाएंगे, ये दोनों। मान लीजिएगा मैंने इसको बी बोला और इसको बी डैश बोला, तो बी के निर्देशांक हो गए जीरो कॉमा बी और बी डैश के निर्देशांक हो गए जीरो कॉमा माइनस बी। तो जो शीर्ष के निर्देशांक होंगे वो दो शीर्ष हैं, कंबाइंड करके लिखोगे तो zero comma plus minus B आ गई। इसी तरीके से आप देखोगे दो नाभियां होंगी अब आपके पास, तो एक नाभि यहां पर होगी वाई अक्ष पर एस ये हो गई, और एक नाभि यहां पर होगी एस डैश। एस डैश के निर्देशांक जीरो कॉमा माइनस बी ई बोल दिए और एस के निर्देशांक जीरो कॉमा बी ई हो जाएंगे। तो आपको देखो नाभियों के निर्देशांक भी यहां से समझ में आ गए, दो नाभियां हैं और उनके निर्देशांक हो गए हैं zero comma plus minus B E के बराबर। फिर बात करते हैं जब ई का यूज हो ही गया तो उत्केंद्रता क्या होगी, तो उत्केंद्रता अब हो जाएगी ई बराबर अंडर रूट में एक प्लस, अब यहां पर आप देखो हमने बोला था अंश में वही रखते हैं जो ऋणात्मक होता है, तो अंश में ऋणात्मक देखो कौन सा है, ए स्क्वायर, तो ऋणात्मक वाला लिख दिया हमने, मतलब चिन्ह को प्लस ही रखेंगे, बस ए स्क्वायर रखा अंश में बटे बी स्क्वायर कर दिया, तो ये उत्केंद्रता आ गई। फिर उसके बाद बात आती थी कि यहां पर भी अनुप्रस्थ और संयुग्मी अक्ष होंगी, तो अब अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई देख लेता हूं और फिर हम संयुग्मी अक्ष की लंबाई देखेंगे। तो अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई क्या होगी, यहां पर हमारे पास बी बी डैश के बराबर हो जाएगी। आप देख सकते हो बी और बी डैश के बीच की बीच दूरी जो होगी वो अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई हो जाएगी, तो ये हो गई हमारे पास टू बी। और इसी तरीके से संयुग्मी अक्ष की लंबाई यदि हम देखेंगे तो संयुग्मी अक्ष की लंबाई आपके पास ये हो जाएगी टू ए के बराबर। अगर हम निर्देशांक देखना चाहें संयुग्मी अक्ष के जो शीर्ष होंगे उनका, तो ये कहीं ए निर्देशांक होगा, यहां कहीं ए डैश होगा। ए के निर्देशांक ए कॉमा जीरो और ए डैश के निर्देशांक माइनस ए कॉमा जीरो, ये आ गया। फिर अब हमारे पास नाभिलंब जीवा की लंबाई का फॉर्मूला लिख लेते हैं। नाभिलंब जीवा की लंबाई, या हम बोल सकते हैं नाभिलंब की लंबाई, वो हो जाएगी टू ए स्क्वायर बटे बी के बराबर। तो इनका आपको ध्यान रखना है। अब नाभिलंब एक बार मैं समझा भी देता हूं आखिर क्या होते हैं। नाभिलंब होते हैं अक्ष के लंबवत नाभि से जाने वाली जीवाएं। तो अक्ष कौन सी है अभी देखो वाई अक्ष है, आप देख सकते हो वाई अक्ष है क्योंकि वाई अक्ष के सम्मित है या परवलय, तो वाई अक्ष के लंबवत और नाभि से जा रही हो ऐसी जीवाएं। तो देखो ये इस तरीके से यही आएंगी जीवा, एक जीवा ये हो गई और दूसरी जीवा आपके पास ये आ जाएगी। तो ये दोनों आपके पास एक जीवा ये है और एक ये है, ये दोनों नाभिलंब की जीवा है और दोनों की लंबाई समान ही रहेगी इस केस में, जो कि टू ए स्क्वायर बटे बी के बराबर आएगी। अब ये हमने सभी एक एक पॉइंट करके सब कुछ सीख लिया, समझ लिया। अब हम एक्चुअल प्रश्न पर आ जाते हैं। प्रश्न में देखिए आपको बोला गया है कि जो अतिपरवलय है उसका समीकरण है वाई स्क्वायर बटे नौ माइनस एक्स स्क्वायर बटे सत्ताईस बराबर एक। तो यहां पर पहले मैं उसको लिख देता हूं। अब इसको हम तुलना कर देते हैं वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक से। मैं आपको पहले ही बता रहा हूं कि कुछ बुक्स में या हो सकता है कुछ किताबों में या आ, कहीं पर आप हो सकता है ऐसे पढ़ें वाई स्क्वायर बटे A square minus X square बटे बी स्क्वायर, इससे तुलना करवाएं तो आप वो वाला भी यूज कर सकते हैं। मैंने जैसे ये लिखा है, आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं, दोनों से बिल्कुल सही उत्तर ही आएगा, लेकिन फॉर्मूला में थोड़ा सा चेंज तो हो ही जाएगा, जहां ए होगा वहां बी कर देना फॉर्मूला में। तो आप एक ही तरीके का ध्यान रखें ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो अगर हम इससे तुलना करें तो देखो बी स्क्वायर हमारे पास नौ के बराबर आ गया, ए स्क्वायर हमारे पास सत्ताईस के बराबर आ गया। इसका मतलब बी का मान हमारे पास देखो तीन आ गया और ए का मान तीन अंडर रूट तीन आ जाएगा। अब चूंकि हमें ये तो पता है संयुग्मी अतिपरवलय है, अर्थात इसकी नाभियां वाई अक्ष पर हैं, तो सबसे पहले हम शीर्ष के निर्देशांक ज्ञात कर लेते हैं। शीर्ष के निर्देशांक होंगे zero comma plus minus B. तो इस तरीके से आप देखो ये आ गया जीरो कॉमा प्लस माइनस तीन, ये शीर्ष के निर्देशांक आपके पास हो गए। अब हम क्या करते हैं, ए और बी यदि हमें मालूम पड़ ही गया तो हम उत्केंद्रता निकाल लेते हैं, ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर। तो अब ये देखो यहां से ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर कितना हो जाएगा सत्ताईस और बी स्क्वायर हो गया नौ। तो ये देखो नौ से सत्ताईस तीन बार कैंसिल हो गया, तो ई बराबर अंडर रूट चार हो गया क्योंकि वन प्लस तीन है तो अंडर रूट चार होता है दो के बराबर। तो उत्केंद्रता आपके पास देखिए दो आ गई है। अब चूंकि उत्केंद्रता दो आ गई तो अब देखिए यहां से आप दोनों नाभियां लिख सकते हैं। देखिए नाभियों के निर्देशांक आपके पास हो जाएंगे zero comma plus minus B E, B का मान तीन है, ई का मान दो है, तो ये आ जाएगा जीरो कॉमा प्लस माइनस छह, अर्थात दो नाभि आ गई, एक हो गई जीरो कॉमा प्लस छह और एक हो गई जीरो कॉमा माइनस छह। उत्केंद्रता आपने निकाल ली। अब बारी आती है हमारी कि नाभिलंब जीवा की हमें लंबाई निकालनी है। तो नाभिलंब जीवा की लंबाई अर्थात नाभिलंब की लंबाई हमें निकालनी है बेसिकली। तो नाभिलंब की लंबाई का फॉर्मूला आपके केस में अभी हो जाएगा टू ए स्क्वायर बटे बी। तो देखिए दो तो हमने ऐसे ही लिख दिया, ए स्क्वायर का मान आप देख सकते हो आपके पास 27 के बराबर आया है और बी का मान आपके पास 3 आया है, तो 3 से 27 ये 9 बार कैंसिल हो गया, तो आपके पास नाभिलंब की लंबाई आ जाएगी 18 इकाई। तो इस तरीके से आपका ये प्रश्न आसानी से हल हो जाएगा। अब देखिए तीसरे प्रश्न पर आएंगे। इस प्रश्न में आपको बोला गया कि दिए गए अतिपरवलय में शीर्ष नाभियों के निर्देशांक, उत्केंद्रता और नाभिलंब जीवा की लंबाई ज्ञात करनी है, जबकि आपके पास अतिपरवलय दिया हुआ है नौ वाई स्क्वायर माइनस चार एक्स स्क्वायर बराबर छत्तीस। तो अब सबसे पहले तो ये ध्यान रखें कि हमने पिछले दोनों प्रश्नों में आपको एक एक करके अतिपरवलय सिखा दिए, केवल दो ही तरीके के अतिपरवलय हो सकते थे और हमने आपको वो दोनों समझा दिए एक एक करके। अब हम यहाँ पर डायरेक्ट कोशिश करेंगे बिना सम, बिना मतलब ग्राफ बनाए फॉर्मूलों से, ताकि आपकी भी थोड़ी प्रैक्टिस हो। तो हमारी कोशिश सबसे पहले क्या रहेगी, हमें ध्यान रखना है कि हमारे पास जो अतिपरवलय आएगा उसका दाहिना पक्ष एक होना चाहिए। अब चाहे बाएं में एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर हो या वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर हो, दाहिने पक्ष हमेशा एक ही होना चाहिए। तो ये सवाल देखो कैसा बनेगा, कुछ इस तरीके का बनेगा ये प्रश्न। क्यों मैंने ऐसा बोला, क्योंकि देखो वाई स्क्वायर वाला धनात्मक है, इसलिए मैंने इधर धनात्मक वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर पहले लिख लिया। तो आप 36 से पहले तो भाग दो, तो ये हो जाएगा नौ वाई स्क्वायर बटे छत्तीस माइनस चार एक्स स्क्वायर बटे छत्तीस बराबर, दाहिने पक्ष में भी छत्तीस से भाग दिया तो छत्तीस बटे छत्तीस आ गया। अब देखो यहां से आपके पास हो जाएगा वाई स्क्वायर बटे चार माइनस एक्स स्क्वायर बटे नौ बराबर एक। ये देखिए आपके पास आ गया वाई स्क्वायर बटे चार माइनस एक्स स्क्वायर बटे नौ बराबर एक। तो अभी आप किससे तुलना करेंगे, क्योंकि आपने देखा वाई स्क्वायर के नीचे जो है वो हमारे पास धनात्मक है, मतलब ये वाला पद धनात्मक है वाई वाला। तो अब हम इसकी तुलना करेंगे वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक से। तो इससे देखिए अब हम तुलना करते हैं। तो अगर इससे तुलना करेंगे तो देखिए बी स्क्वायर का मान चार आ गया, ए स्क्वायर का मान नौ आ गया, तो बी बराबर यहां से देखिए दो आ गया और ए बराबर आपके पास तीन आ जाएगा। अब ए और बी के मान यदि आपके पास आ गए तो आप उत्केंद्रता तो बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, वो हो जाएगी ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर के बराबर। अब यहां पर ए और बी के मान रख देते हैं, अर्थात ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के, तो ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर नौ हो गया और बी स्क्वायर चार हो गया। तो इस तरीके से आप देखिए आपके पास ये आ जाएगा अंडर रूट का तेरह बटे चार। चार का वर्गमूल आप आसानी से ले सकते हो, तो चार का वर्गमूल ले लीजिएगा, तेरह को ऐसे ही रहने दीजिएगा। तो ई बराबर आ जाएगा अंडर रूट का तेरह बटे दो।
तो आपके पास उत्केंद्रता आ गई अंडर रूट तेरह बटे दो। अब यहां पर एक एक करके सभी के मान निकालते हैं। तो देखिए शीर्ष के निर्देशांक निकालते हैं, चूंकि ये संयुग्मी अतिपरवलय तरीके का है क्योंकि y के नीचे b लिखा है, तो यहां पर क्या हो गया, इसके निर्देशांक होंगे जीरो कॉमा प्लस माइनस बी, अर्थात ये हो जाएगा जीरो कॉमा प्लस माइनस दो। ये शीर्ष के निर्देशांक हो गए। फिर अब हम नाभियों के निर्देशांक निकालते हैं। दो नाभियां होंगी, हमें ये तो पता ही है अतिपरवलय की दो नाभियां होती हैं, तो निर्देशांक होंगे zero comma plus minus B E. तो बी का मान देखो दो है, ई का मान है अंडर रूट तेरह बटे दो। तो हल करने पर ये आपके पास आ जाएगा zero comma plus minus under root तेरह, अर्थात दो नाभियां हो गई, एक जीरो कॉमा अंडर रूट तेरह और एक हो जाएगी जीरो कॉमा माइनस का अंडर रूट तेरह। फिर उसके बाद बारी आती है उत्केंद्रता की, वो हमने निकाल ली थी, और अब हमें नाभिलंब की लंबाई ज्ञात करनी है। तो नाभिलंब की लंबाई आपके पास हो जाएगी टू ए स्क्वायर बटे बी, इस वाले केस में यही होता है फॉर्मूला। तो देखिए टू ए स्क्वायर का मान नौ हो गया और बी का मान आपके पास दो आ गया, तो जब आप हल करोगे तो दो से तो दो ये कैंसिल हो गया, तो आपके पास नौ इकाई बचेगा। तो आप देख रहे हो इस तरीके से इस प्रश्न में शीर्ष के निर्देशांक आ गए जीरो कॉमा प्लस माइनस दो, नाभियों के निर्देशांक आ गए zero comma plus minus under root तेरह, उत्केंद्रता आ गई अंडर रूट तेरह बटे दो और नाभिलंब की लंबाई आई है नौ इकाई। चलिए अब हम अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रश्न संख्या चार पर। इसमें आपको देखो अतिपरवलय के शीर्षों, नाभियों के निर्देशांक, उत्केंद्रता और नाभिलंब जीवा की लंबाई ज्ञात करनी है। लेकिन यहां पर अब देखिए आपके पास जो अतिपरवलय का समीकरण है वो है सोलह एक्स स्क्वायर माइनस नौ वाई स्क्वायर बराबर पांच सौ छिहत्तर। तो आपने अब देखा कि यहां पर देखो दोबारा बराबर के एक तरफ एक नहीं है तो आप एक बनाओगे, तो कैसे बनाएंगे, पांच सौ छिहत्तर से भाग करके दोनों पक्षों में भाग कर देते हैं। तो सोलह एक्स स्क्वायर बटे पांच सौ छिहत्तर माइनस नौ वाई स्क्वायर बटे पांच सौ छिहत्तर बराबर पांच सौ छिहत्तर बटे पांच सौ छिहत्तर, ये आपके पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो देखिए अभी हम इसको थोड़ा सरल करते हैं, तो ये हो जाएगा सोलह तीन अड़तालीस, सोलह छिंग छियानवे, ये हो जाएगा नौ छिंग चौवन, नौ छिंग चौवन और ये पांच सौ छिहत्तर बटे पांच सौ छिहत्तर, तो एक बार कैंसिल हो ही गया। तो अभी आपने देखा कि आपके पास ये यहां पर सॉरी ये चौसठ आएगा, ये मैंने ध्यान नहीं दिया। तो अब देखो आपके पास जो अतिपरवलय बना है वो कुछ इस तरीके का बना है, एक्स स्क्वायर बटे छत्तीस माइनस वाई स्क्वायर बटे चौसठ बराबर एक। तो अब देखो एक्स स्क्वायर के संग वाला धनात्मक है अभी, तो अभी हम क्या करेंगे कि इसे कंपेयर करेंगे एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर एक से। तो देखिए इससे तुलना करते हैं तो हमारे पास ए स्क्वायर आ जाएगा छत्तीस, बी स्क्वायर आ जाएगा चौसठ। तो इस तरीके से देखो ए स्क्वायर छत्तीस और बी स्क्वायर चौसठ यदि आ गया तो ए और बी के मान भी आ गए, ए का मान आ जाएगा छह और बी का मान आ जाएगा आठ।
अब आपके पास देखो उत्केंद्रता भी आसानी से आ जाएगी, फॉर्मूला होगा ई बराबर अंडर रूट में, देखो यहां पर x वाला पद धनात्मक है तो फॉर्मूले में वन प्लस बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर आएगा, अंडर रूट के अंदर जो आएगा। तो देखिए e बराबर अंडर रूट में वन प्लस बी स्क्वायर का मान है चौसठ, ए स्क्वायर का मान है छत्तीस। तो यदि आप थोड़ा इसको सरल करो तो देखो चार से कैंसिल करता हूं, ये सोलह आ गया, ये नौ आ गया, तो e बराबर आपके पास पच्चीस बटे नौ और इसका वर्गमूल आ जाएगा, तो ये पांच बटे तीन के बराबर हो जाएगा। तो उत्केंद्रता आपके पास आ गई पांच बटे तीन। अब जब उत्केंद्रता आपके पास आ गई तो हम सभी मान आसानी से बहुत जल्दी जल्दी निकाल सकते हैं। सबसे पहले शीर्ष निकालते हैं। शीर्ष आपके पास यहां पर प्लस माइनस ए कॉमा जीरो आएंगे, ए का मान छह है तो ये प्लस माइनस छह कॉमा जीरो आ गया। फिर बात करते हैं नाभियों की, तो दो नाभियां आएंगी, स्वाभाविक सी बात है, नाभियों के निर्देशांक फॉर्मूले वाइज प्लस माइनस ए कॉमा जीरो आएंगे। अब देखिए ए का मान तो छह हो गया, ई का मान पांच बटे तीन है, तो ये आ जाएगा प्लस माइनस दस कॉमा जीरो, क्योंकि अगर आप ए ई निकालो, मैं यहां पर साइड में निकालता हूं आपके लिए, ए का मान छह, ई का मान पांच बटे तीन, तो तीन से छह दो बार कैंसिल हो गया तो ये दस आया, ए ई का मान दस आया, चूंकि प्लस माइनस लगाना था तो वो हमने लगा दिया, अर्थात दो नाभि आ गई, एक दस कॉमा जीरो और एक माइनस दस कॉमा जीरो। फिर अब हमें अंत में निकालना है नाभिलंब जीवा की लंबाई, या हम बोल सकते हैं नाभिलंब की लंबाई। तो वो फॉर्मूला हो जाएगा टू बी स्क्वायर बटे ए के बराबर। देखिए दो बी स्क्वायर का मान चौसठ और ए का मान आपके पास छह रह जाएगा। तो अगर आप देखोगे थोड़ा सरल करके तो दो से छह ये तीन बार कैंसिल हो गया, तो इस तरीके से देखिए ये आपके पास आ जाएगा चौसठ बटे तीन इकाई। पांचवें प्रश्न पर आते हैं। यहां पर भी देखिए आपको अतिपरवलय के शीर्ष, नाभियों के निर्देशांक, उत्केंद्रता तथा नाभिलंब जीवा की लंबाई ज्ञात करनी है। और देखिए आपके पास जो अतिपरवलय का समीकरण है वो है पांच वाई स्क्वायर माइनस नौ एक्स स्क्वायर बराबर छत्तीस। अब यहां पर यदि आप गौर करोगे तो देखो बराबर में छत्तीस लिखा हुआ है, लेकिन हमको तो एक चाहिए होता है, तो हम क्या करेंगे छत्तीस से भाग करेंगे। तो पांच वाई स्क्वायर बटे छत्तीस आ गया, माइनस नौ एक्स स्क्वायर बटे छत्तीस आ जाएगा, बराबर ये छत्तीस बटे छत्तीस आ ही जाएगा। फिर यदि आप गौर करो तो देखो छत्तीस से ही छत्तीस कैंसिल हो गया, नौ से ही छत्तीस चार बार कैंसिल हो गया, लेकिन ये पांच से छत्तीस को हम कैंसिल नहीं कर पाएंगे। लेकिन हमें तो ध्यान रखना है कि हमें अब इसको वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक, इस वाले रूप में ही लेके आना है। अर्थात अंश में वाई स्क्वायर और एक्स स्क्वायर के साथ में केवल और केवल एक ही होना चाहिए था, लेकिन यहां पर तो पांच आएगा। तो अब आप देखो इसको लिखने का एक तरीका हमारे पास कुछ इस तरीके से हो सकता है। आप यदि गौर करें तो देखिए हम इस तरीके से लिख सकते हैं, माइनस इसे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर बटे चार बराबर एक। जब आपने इस तरीके से लिख दिया तो अब देखो ये हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म आ गई। तो हम इसे तुलना करते हैं वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक से।
चलिए, तो यहां पर हमारे पास बी स्क्वायर का मान आ जाएगा छत्तीस बटे पांच, ए स्क्वायर का मान आ जाएगा चार। अगर आपको बी और ए के मान भी निकालने तो आप निकाल सकते हो, वैसे तो कोई जरूरत भी नहीं है। तो बी का मान देखिए आपके पास यहां पर आ जाएगा छह बटे अंडर रूट पांच और ए का मान आपके पास दो आ जाएगा। अब देखिए यदि ए और बी आ गए तो उत्केंद्रता हम बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। ये फॉर्मूला अभी आपके पास हो जाएगा अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर, तो ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर देखिए चार हो गया और बी स्क्वायर आपके पास छह बटे अंडर रूट पांच आ जाएगा। तो यहां से अगर आप गौर करो तो आपके पास ये हो जाएगा, यहां पर देखो मैं क्या करता, सॉरी बी स्क्वायर है यहां पर, तो बी स्क्वायर तो छत्तीस बटे पांच है, यहां मैंने छह बटे अंडर रूट पांच गलत लिखा था, तो छत्तीस बटे पांच आपने लिख दिया। तो ई बराबर देखिए ये हो जाएगा अंडर रूट में वन प्लस बीस बटे छत्तीस आ गया। अगर मैं इसे चार से थोड़ा कैंसिल करूं तो देखो ये आ जाएगा पांच और ये आ जाएगा नौ, तो ई बराबर आ जाएगा अंडर रूट का चौदह बटे तीन, क्योंकि अंडर रूट नौ आता तो वो तो तीन ही बन जाएगा। तो मैंने इस तरीके से ई का मान निकाल लिया। ए बी और ई तीनों के मान आ गए। अब देखिए हम कैसे कैसे जल्दी से चीजें निकालते हैं। सीड्स, चूंकि ये आप देख रहे हो वाई स्क्वायर वाला धनात्मक है पद, एक्स स्क्वायर वाला ऋणात्मक है, तो इसका शीर्ष जो आते थे वो आएंगे जीरो कॉमा प्लस माइनस बी इस तरीके के। अब बी का मान है छह बटे अंडर रूट पांच, तो आप लिख सकते हो जीरो कॉमा प्लस माइनस छह बटे अंडर रूट पांच। या कुछ छात्र देखो इसको थोड़ा सरल करके अगर लिखना चाहेंगे तो वो इसे लिखेंगे जीरो कॉमा प्लस माइनस छह अंडर रूट पांच बटे पांच। तो आप कोई भी उत्तर दे सकते हो, चाहे ये दो चाहे ये उत्तर दो। क्यों ऐसा हम बोल रहे हैं? क्योंकि आप देखो ये दोनों एक ही बात है। अगर मैं इसमें अंडर रूट पांच का ऊपर नीचे गुणा कर दूं तो मेरे पास यही बनेगा जो यहां पर लिखा है, इसलिए हमने बोला कि आप कुछ भी लिख सकते हैं। फिर बात आती है कि हमें अब नाभियों के निर्देशांक लिखने हैं। तो नाभियां हम जानते हैं कि दो होती हैं हमारे पास नाभियां, zero comma plus minus B E. तो देखिए अब बी हमारे पास छह बटे अंडर रूट पांच है और ई है अंडर रूट चौदह बटे तीन। तो मैं बी ई यदि साइड में निकालूं यहां पर रफ वर्क के लिए, तो देखो बी का मान छह बटे अंडर रूट पांच और ई का मान क्या कर देता हूं अंडर रूट चौदह बटे तीन कर देता हूं। तो तीन से छह देखो दो बार कैंसिल हो गया, तो इस तरीके से बी ई का मान आ जाएगा दो अंडर रूट चौदह बटे अंडर रूट पांच। तो बी ई यदि आ गया तो अब नाभियां हमारे पास आ जाएंगी, बस प्लस माइनस लगाना होगा हमें। तो ये हो जाएगा जीरो कॉमा प्लस माइनस दो अंडर रूट चौदह बटे अंडर रूट पांच, ये नाभियों के निर्देशांक हो गए। अब हमें क्या करना होगा, इसेंट्रिसिटी अर्थात उत्केंद्रता हमारे पास पहले ही आ चुकी है, हमने निकाल ली यहां पर, तभी तो हम नाभि निकाल पाए क्योंकि इसमें ई की जरूरत पड़ रही थी।
अब अंत में हम नाभिलंब की लंबाई ज्ञात करेंगे। तो नाभिलंब की लंबाई ये आपके पास फॉर्मूला हो जाएगा टू ए स्क्वायर बटे बी के बराबर। अब यहां से आप देखो दो ए स्क्वायर का मान आप यदि देखोगे यहां से तो चार के बराबर है और बी का मान ये आपके पास है छह बटे अंडर रूट पांच के बराबर। तो बस अब इसको सरल करना बाकी रह गया, बाकी अब कॉन्सेप्ट तो कुछ नहीं लगाना हमें। तो देखो ये हमारे पास आ जाएगा आठ अंडर रूट पांच बटे छह। अब यदि हम इसे दो से कैंसिल करें तो देखो ये चार बार कैंसिल हो गया और ये तीन बार कैंसिल हो जाएगा। ये छह था आपके पास और तीन बार कैंसिल हो गया। तो इस तरीके से अब देखिए आपके पास ये हो जाएगा चार अंडर रूट पांच बटे तीन इकाई। छठे प्रश्न में आते हैं। इसमें बोला गया कि आपको अतिपरवलय के शीर्षों, नाभियों के निर्देशांक, उत्केंद्रता और नाभिलंब जीव की लंबाई ज्ञात करनी। जीव नहीं है यहां पर, जीवा ही होगा। नाभिलंब जीवा की लंबाई आपको ज्ञात करनी है। और देखिए अब आपके पास जो अतिपरवलय का समीकरण है वो है उनचास वाई स्क्वायर माइनस सोलह एक्स स्क्वायर बराबर सात सौ चौरासी। तो देखो सबसे पहले तो आपने देखा सात सौ चौरासी है, हमें तो वन चाहिए होता था बराबर में, तो अब हम सात सौ चौरासी से ही इसको भाग करेंगे। तो देखिए हमारे पास हो जाएगा उनचास वाई स्क्वायर बटे सात सौ चौरासी माइनस सोलह एक्स स्क्वायर बटे सात सौ चौरासी बराबर सात सौ चौरासी बटे सात सौ चौरासी। तभी तो एक बनेगा जब सात सौ चौरासी से भाग करेंगे तो। देखो ये तो हमें समझ में आ गया तुरंत कि एक बन जाएगा। अब उनचास से यदि इसको हम कैंसिल करें तो देखो उनचास एकम उनचास, ये हमारे पास दो सौ चौरानवे बचा, अर्थात उनचास इंटू छह हो गया। सोलह से कैंसिल करेंगे तो ये अब आपके पास उनचास आ जाएगा। तो अब आपको देखो ये समझ में आ गया कि आपके पास ये बनना है वाई स्क्वायर बटे सोलह माइनस एक्स स्क्वायर बटे उनचास बराबर एक के। फिर हम इसको तुलना करेंगे वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक से। तो देखिए इससे तुलना करते हैं, तो तुलना करने पर हमारे पास आ जाएगा बी स्क्वायर बराबर तो सोलह आ गया और ए स्क्वायर बराबर उनचास, अर्थात बी का मान चार आ गया और ए का मान सात आ जाएगा। ए और बी का मान यदि आपने निकाल लिया तो अब आप ई अर्थात उत्केंद्रता भी निकाल सकते हो। ये हो जाएगी अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगेगा। ये क्यों लगाया है? क्योंकि एक्स वाला नेगेटिव था इसलिए ए स्क्वायर को हमने अंश में लिया है, जो नेगेटिव होता था उसको हम अंश में ले लेते थे। तो ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर कितना है अपने पास उनचास और बी स्क्वायर है सोलह। यदि आप गणना करोगे तो यह आ जाएगा पैंसठ बटे सोलह इस पूरे का वर्गमूल, और हल करने पर अंडर रूट पैंसठ बटे चार, ये आपके पास ई अर्थात उत्केंद्रता का मान आ जाएगा। अब उत्केंद्रता चूंकि आपने आसानी से निकाल ली, तो अब देखिए हम यहां पर क्या करेंगे, नाभियां शीर्ष बहुत आसानी से निकाल पाएंगे। तो देखिए शीर्षों के निर्देशांक निकालते हैं। तो शीर्षों के निर्देशांक आप जानते हैं अभी आपके पास होंगे zero comma plus minus B तो देखिए जीरो तो आपने ऐसे लिख दिया, कॉमा प्लस माइनस बी का मान चार है तो प्लस माइनस चार हो गया, अर्थात दो शीर्ष आ गए, एक तो जीरो कॉमा चार और एक आ गया जीरो कॉमा माइनस चार। आगे बढ़ते हैं, आगे आपको नाभियों के निर्देशांक लिखने हैं, तो दो नाभियां होंगी यहां पर भी, पहली नाभि होगी जीरो कॉमा बी ई और दूसरी होगी जीरो कॉमा माइनस बी ई, तो कंबाइंड करके हमने zero comma plus minus B E कर दी। फिर यहां पर देखो ये आ जाएगा zero comma plus minus B चार है और ई है अंडर रूट पैंसठ बटे चार, गुणा करोगे तो अंडर रूट पैंसठ बचेगा, तो इस तरीके से आपने यहां पर लिख दिया, तो नाभियां आ गई। उत्केंद्रता आपने पहले ही निकाल ली है, यहां पर देख सकते हैं आप। अब आपको नाभिलंब की लंबाई ज्ञात करनी है, या हम बोल सकते हैं नाभिलंब जीवा की लंबाई, तो वो आपके पास फॉर्मूला हो जाएगा टू ए स्क्वायर बटे बी के बराबर। देखिए दो, ए स्क्वायर का मान हमारे पास उनचास है और बी का मान हमारे पास चार है, तो अगर मैं दो से चार को कैंसिल करूं तो देखो दो बार कैंसिल हो गया, तो अब आपके पास ये आ जाएगा उनचास बटे दो इकाई, और यही आपकी नाभिलंब की लंबाई हो जाएगी। अब देखो प्रश्न संख्या सात पर हम आएंगे। इसमें आपको बोला गया कि यहां पर आपको दिए गए प्रतिबंधों को संतुष्ट करते हुए अतिपरवलय का समीकरण ज्ञात करना है, जबकि शीर्ष दिया हुआ है प्लस माइनस दो कॉमा जीरो और नाभि दी हुई है प्लस माइनस तीन कॉमा जीरो। तो अब यहां पर उल्टा करना है हमें, हमें शीर्ष और नाभियां निकालनी नहीं है, अतिपरवलय का समीकरण निकालना है, जबकि शीर्ष और नाभियां दी हुई हैं। तो अब समझ में पहले हमें तो ये गौर करना चाहिए कि क्या ये हमारे पास हमारे पास संयुग्मी अतिपरवलय होगा या अतिपरवलय होगा, अर्थात या तो एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक वाला अतिपरवलय होगा, या दूसरा अतिपरवलय होता था वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक वाला। तो अब हमें यह गौर करना होगा कि कौन सा है, तो उसको समझने के लिए आप ध्यान रखते हैं। देखो चाहे शीर्ष हो चाहे नाभि, आपके पास देखो वाई निर्देशांक जीरो आ रहा है, वाई निर्देशांक जीरो तभी आएगा जब आपके पास अतिपरवलय कुछ इस तरीके का बनेगा। देखो यहां पर मैंने बना रहा हूं, ये वाला अतिपरवलय बनेगा, अर्थात आपको तुरंत समझ में आएगा कि ये वाला अतिपरवलय होना चाहिए। तो आपको ये तो समझ में आ गया कि एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक, ये वाला अतिपरवलय आपके पास आएगा। अब यहां पर यह अतिपरवलय यदि आपके पास आएगा तो आपका उद्देश्य रहेगा कैसे भी ए और बी के मान ज्ञात हो जाएं या ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के हो जाएं। अब आपको पता है कि इस अतिपरवलय की जो शीर्ष होते थे वो होते थे plus minus A comma zero, और ये आपको देखो दिए हुए हैं प्लस माइनस दो कॉमा जीरो के बराबर। और अगर मैं फोकस या नाभियों की बात करूं तो वो होती थी इस अतिपरवलय के लिए plus minus A E comma zero, और वो प्रश्न में दी हुई है प्लस माइनस तीन कॉमा जीरो।
अगर अब देखो आप कंपेयर करोगे तो ए का मान तो देखो दो आ जाएगा और ए ई बराबर आपके पास तीन आ जाएगा, तो ई का मान निकालोगे तो तीन बटे दो आ जाएगा। हमारा मेन एम है ए और बी निकालने का, ए तो हमारे पास आ गया लेकिन बी अभी तक नहीं आया, लेकिन ई आ चुका है। तो आप एक बात देखोगे कि ए में, ई में और बी में, मतलब इन तीनों में एक फॉर्मूला होता है उत्केंद्रता वाला, ई बराबर ये होता है अंडर रूट में वन प्लस बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर वाला। तो इस फॉर्मूले की सहायता से देखिए हम बी स्क्वायर निकालेंगे कैसे। मान लगाते हैं ई का मान तीन बटे दो बराबर अंडर रूट में वन प्लस बी स्क्वायर, हमें नहीं पता, हमने ऐसे ही लिख दिया। ए स्क्वायर देखिए हमारे पास चार हो जाएगा क्योंकि ए का मान दो है। हम क्या करते हैं दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं, तो नौ बटे चार बराबर चार प्लस बी स्क्वायर बटे चार आ जाएगा, चार से ही चार कैंसिल हो गया, तो बी स्क्वायर का मान आप देख रहे हैं यहां से नौ माइनस चार अर्थात पांच आ जाएगा। तो आपने देखा कि ए का मान दो निकाला था, बी स्क्वायर पांच आ गया। फॉर्मूला तो यही रहेगा अपने पास अतिपरवलय का, तो एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर, ए का मान दो है तो स्क्वायर चार हो गया, माइनस वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर देखिए पांच है बराबर एक हो गया। तो ये या तो ये आप अपना उत्तर लिख दीजिएगा, या अगर आप लासापा ले लेते हैं तो लासापा लेके लिख सकते हैं पांच एक्स स्क्वायर माइनस चार वाई स्क्वायर बराबर बीस। तो इन दोनों में से आप कोई भी अपना उत्तर लिख सकते हैं, दोनों ही उत्तर आपके पास बिल्कुल सही हैं। चलिए अब हम क्या करते हैं कि अगले प्रश्न पर आते हैं, आठवें प्रश्न पर। इसमें आपको बोला गया है कि निम्नलिखित में दिए गए प्रतिबंधों को संतुष्ट करते हुए अतिपरवलय का समीकरण आपको ज्ञात करना है, जबकि आपके पास शीर्ष है जीरो कॉमा प्लस माइनस पांच और नाभियां हैं जीरो कॉमा प्लस माइनस आठ। फिर यहां से आपने देखा कि अभी आपको नहीं पता कि कौन सा अतिपरवलय है, लेकिन जैसे ही आपने शीर्ष को देखा और नाभि को देखा, देखो एक्स निर्देशांक जीरो आ रहे हैं, एक्स निर्देशांक जीरो आना मतलब आपके पास जो अतिपरवलय बनेगा वो बनेगा वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक वाला। अब जब ये आपको समझ में आ गया तो अब आप इसके हिसाब से सॉल्व करेंगे प्रश्न को। आपको पता है कि इस अतिपरवलय के हिसाब से जो शीर्ष होते थे वो होते थे जीरो कॉमा प्लस माइनस बी, लेकिन प्रश्न में आपको दिए हुए हैं जीरो कॉमा प्लस माइनस पांच, तथा इस अतिपरवलय के हिसाब से नाभियां होती थी zero comma plus minus B E, आपको प्रश्न में दी हुई है जीरो कॉमा प्लस माइनस आठ। अब आप तुलना करोगे तो देखो बी का मान यहां से पांच मिल गया तुरंत तुलना करने पर, और बी ई का मान मिल जाएगा आठ, तो ई का मान भी मिल जाएगा आठ बटे बी अर्थात आठ बटे पांच, क्योंकि बी का मान तो पांच है।
आपका उद्देश्य होगा कैसे भी कि ए और बी के मान पता लग जाए। बी के देखिए आपको पता लग गए। अब ए का मान ज्ञात करने के लिए आपको एक फॉर्मूला पता है उत्केंद्रता का, ई बराबर अंडर रूट में, देखो फॉर्मूला हमारे पास है वन प्लस ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर वाला। चूंकि हमें ए स्क्वायर तो नहीं पता है तो अब हम क्या करेंगे, ए स्क्वायर को तो ऐसे ही रहने देंगे। तो ये आ गया आठ बटे पांच बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर बटे बी पांच है तो बी स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा। तो हमें अंडर रूट हटाना पड़ेगा तभी तो हम सॉल्व कर पाएंगे। तो हम क्या करते हैं, दोनों तरफ वर्क कर देते हैं। तो ये आ गया चौसठ बटे पच्चीस बराबर, इधर भी वर्क किया तो ये अंडर रूट का चिन्ह हट गया, लासापा ले लिया तो लासापा पच्चीस आया और ये बन गया पच्चीस प्लस ए स्क्वायर। पच्चीस से पच्चीस आपके पास कैंसिल हो गया और आपके पास बनेगा ए स्क्वायर बराबर चौसठ माइनस पच्चीस अर्थात उनचास। तो आपने देखा कि ए स्क्वायर अब आपके पास आ गया उनचास के बराबर और बी देखिए आपने स्टार्टिंग में ही निकाला था पांच के बराबर। तो हमारे पास देखिए अतःपरवलय क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर, बी पांच था तो बी स्क्वायर पच्चीस हो गया, माइनस एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर। तो अब देखो इसका स्क्वायर नहीं करना क्योंकि ए स्क्वायर खुद पहले से ही आया है, तो ये हो गया उनचास बराबर एक और यही आपका इस प्रश्न का अभीष्ट उत्तर हो जाएगा। अब यदि आप चाहते थे तो आप चाहो तो इसको लासापा लेके भी लिख सकते हो या ऐसे ही लिखा रहने तो दोनों ही तरीके से आपका सही ही माना जाएगा। अब देखो प्रश्न संख्या नौ पर आते हैं। यहां पर आपको बोला गया कि निम्नलिखित में दिए गए प्रतिबंधों को संतुष्ट करते हुए आपको एक अतःपरवलय का समीकरण लिखना है। उस अतःपरवलय के देखिए शीर्ष दिए हुए हैं जीरो कॉमा प्लस माइनस तीन और नाभियां दी हुई हैं जीरो कॉमा प्लस माइनस पांच। तो अगर आप यहां से देखो, अब गौर करो कि देखो हमारे पास एक्स निर्देशांक जीरो मिल रहे हैं शीर्ष और नाभियों के, और ये तो तभी होता था जब हमारे पास अतःपरवलय का समीकरण कुछ इस तरीके से हो, y square upon b square minus x square बटे ए स्क्वायर बराबर वन, इस तरीके का होगा तभी तो हम बोलते थे कि शीर्ष और नाभियों में जो एक्स निर्देशांक होगा वो जीरो होगा, क्योंकि ये सब वाई एक्सिस पर ही आते थे, अर्थात एक्स वाला निर्देशांक जीरो। तो अगर मैं इस फॉर्मूले के हिसाब से देखूं तो मेरे पास जो शीर्ष होगा वो आएगा जीरो कॉमा प्लस माइनस बी, लेकिन प्रश्न में हमें कितना दिया गया, शीर्ष जीरो कॉमा प्लस माइनस तीन, और अगर मैं इसी फॉर्मूले के हिसाब से देखूं तो नाभियां हमारे पास आएंगी zero comma plus minus B E, लेकिन प्रश्न में हमें दिया हुआ है जीरो कॉमा प्लस माइनस पांच। अब यदि आप गौर करो तो देखो तुलना करते हैं हम, यहां से देखो तुलना करोगे तो बी का मान तीन मिल जाएगा। चलिए बी का मान तो हमें मिल गया क्योंकि हमें ए और बी चाहिए तभी हमारे पास आंसर आ जाएगा। अब यहां से बी तो मिल गया और यहां से देखिए बी ई मिल गया हमें पांच, तो इस तरीके से ई का मान आपके पास ये देखिए पांच बटे तीन आ जाएगा।
ई का मान आ गया, बी आ गया। अब ए निकालने के लिए आपको इनमें एक संबंध होता है वो याद रखना होगा, मतलब इसेंट्रिसिटी या हम बोल सकते हैं उत्केंद्रता वाला फॉर्मूला। ई बराबर अंडर रूट में एक प्लस ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर, ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं। तो अब देखो ई बराबर, ई का मान पांच बटे तीन है, बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए हमें पता ही नहीं है तो हमने ए स्क्वायर को तो ऐसे ही रखा, बी तीन है तो बी स्क्वायर देखिए नौ मिल जाएगा। अब हम क्या करते हैं कि दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं ताकि ये हमारा अंडर रूट का चिन्ह हट जाए। तो ये हो जाएगा पच्चीस बटे नौ बराबर नौ प्लस ए स्क्वायर बटे नौ। देखिए नौ से नौ कैंसिल हो गया और आपके पास ए स्क्वायर का मान पच्चीस माइनस नौ अर्थात सोलह आ जाएगा। अब आप ये देखो गौर करने पर ए स्क्वायर हमारे पास आ गया, हमें बी पता है लेकिन बी स्क्वायर भी आ गया बेसिकली बी पता होने पर तो। तो अब हमारे पास जो अतिपरवलय का अभीष्ट समीकरण होगा वो हो जाएगा y square upon b square अर्थात नौ माइनस एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर अर्थात सोलह बराबर एक। तो यही आपका उत्तर भी हो जाएगा। अब यदि आप चाहो तो आप इसे सरल करके अर्थात लासापा लेकर भी लिख सकते हो, तो आप कोई सा भी उत्तर लिख दीजिएगा, दोनों ही उत्तर आपके बिल्कुल सही माने जाएंगे और पूरे अंक आपको प्रदान किए जाएंगे। अब चलिए हम अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रश्न संख्या दस पर। तो देखिए प्रश्न संख्या दस में आपको बोला गया कि दिए गए प्रतिबंधों को संतुष्ट करते हुए अतिपरवलय का समीकरण आपको लिखना है। अब यहां पर देखिए आपको नाभि दी हुई है प्लस माइनस पांच कॉमा जीरो और अनुप्रस्थ अक्ष की लंबाई आपको आठ दी गई है। यहां पर जैसे ही आपने तुरंत देखा कि y निर्देशांक जीरो है नाभि का, मतलब हमारे पास जो पर, अतिपरवलय आएगा वो आएगा एक्स स्क्वायर बटे a square minus y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक। और हमने आपको देखो बताया भी था इसमें दो तरीके के अक्ष होती हैं, अनुप्रस्थ और संयुग्मी अक्ष। तो इस अतिपरवलय की अनुप्रस्थ अक्ष जो होगी वो होती थी टू ए के बराबर। तो अनुप्रस्थ अक्ष चूंकि टू ए होती थी, अब लेकिन प्रश्न में तो कितना दिया है टू ए बराबर आठ दी हुई है लंबाई। तो आप देखो यहां से ए तुरंत आपको मिल गया चार के बराबर, और नाभियां आपको दी हुई है प्लस माइनस पांच। नाभियां क्या होती थी हमारे पास plus minus A E comma zero, वो दी हुई है प्लस माइनस पांच कॉमा जीरो। तो अगर आप तुलना करोगे तो आपके पास देखिए ए ई बराबर पांच आ जाएगा, तो ई बराबर पांच बटे ए अर्थात पांच बटे चार आ जाएगा। अब आपको तो अतिपरवलय का समीकरण लिखना है, अर्थात ये वाले फॉर्मूले में बस ए और बी आपको पता लग जाए। तो ए तो देखो हमारे पास आ गया, हमारी अब कोशिश रहेगी बी या बी स्क्वायर कुछ भी एक मिल जाए हमें। तो हमारे पास एक फॉर्मूला है उत्केंद्रता का, ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस, देखिए अब हमारे पास ये आ जाएगा बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर वाला फॉर्मूला, क्योंकि एक्स वाला जब पॉजिटिव होता है तो हमारे पास ये फॉर्मूला होता है उत्केंद्रता का। तो ई का मान है पांच बटे चार बराबर अंडर रूट में वन प्लस बी स्क्वायर हमें नहीं पता है, हमने उसको ऐसे ही रखा, ए का मान चार है तो ए स्क्वायर सोलह हो जाएगा। तो अभी हम क्या करते हैं कि दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं ताकि हमारा ये अंडर रूट का चिन्ह हट जाए। तो ये हो जाएगा पच्चीस बटे सोलह बराबर सोलह प्लस बी स्क्वायर बटे सोलह। तो देखिए सोलह से ये सोलह कैंसिल हो गया और आपके पास बच गया पच्चीस माइनस सोलह बराबर बी स्क्वायर, अर्थात बी स्क्वायर बराबर नौ आ जाएगा। तो आपने एक बात ये गौर करी कि हमारे पास देखो ए भी मिल गया और बी स्क्वायर मिल गया, बेसिकली हमें सब कुछ मालूम पड़ गया जो हमें चाहिए था। तो हमारे पास अब अतिपरवलय का समीकरण हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर होता था, ए का मान चार है तो ए स्क्वायर हो जाएगा सोलह माइनस वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर होता था, बी स्क्वायर की जगह नौ रख दिया बराबर एक कर दिया। तो यही आपके पास अतिपरवलय का अभीष्ट समीकरण हो जाएगा। तो देखो ग्यारहवें प्रश्न को पढ़ते हैं अब हम। बोला गया कि आपको निम्नलिखित में दिए गए प्रतिबंधों को संतुष्ट करते हुए अतिपरवलय का समीकरण लिखना है, जबकि नाभियां आपके पास दी हुई हैं जीरो कॉमा प्लस माइनस तेरह और संयुग्मी अक्ष की लंबाई चौबीस दी हुई है। अब यहां पर आप ये गौर करोगे कि जैसे हमारे पास संयुग्मी अक्ष की लंबाई दी है, यहां से हम तुरंत पता नहीं लगा सकते कि कैसा अतिपरवलय आएगा, जिसमें एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर पॉजिटिव होता है वो वाला, या वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर वाला पॉजिटिव वाला, ये हमें नहीं पता। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस नाभि को देखो, नाभि के निर्देशांक में एक्स निर्देशांक देखिए जीरो दिया हुआ है, एक्स निर्देशांक जीरो मतलब नाभि हमारी वाई अक्ष पर है, मतलब अब हमें तुरंत समझ में आना चाहिए कि हमारे पास जो अतिपरवलय का समीकरण होगा वो होगा वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक वाला। अब जब ये आपको समझ में आ गया तो अब यहां से समझो कि हमारे पास जो इसकी नाभियां होती थी वो होती थी zero comma plus minus B E होती थी, लेकिन ये तो हमने इसके लिए लिखी है। अब एक्चुअल में प्रश्न में क्या दिया गया है, हमारी नाभियां जीरो कॉमा प्लस माइनस तेरह दी हुई हैं। तो इस तरीके से तुरंत आपको क्लिक हो जाएगा कि बीई बराबर तो तेरह होना चाहिए कंपेयर करने पर। फिर बात करते हैं संयुग्मी अक्ष की। तो हर किसी अतिपरवलय की हमने दो अक्ष बताई थी, अनुप्रस्थ और संयुग्मी अक्ष। अब इस अतिपरवलय की अनुप्रस्थ अक्ष होती थी टू बी और संयुग्मी अक्ष होती थी टू ए। तो टू ए देखिए हमारे पास चौबीस दी हुई है, तो ए का मान बेसिकली हमको बारह मिल गया। अब यहां पर आप ये देखो कि हमारे पास ए का मान आ गया बारह। अब हमारी कोशिश रहेगी कि कैसे भी हम बी का मान और निकाल लें। अब यहां पर बी ई दिया हुआ है, तो हमारे पास फॉर्मूला है ई बी और ए में जो रिलेटेड होता है वो है ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर तो अभी मैं क्या करता हूं कि लासापा ले लेता हूं। तो देखो हमारे पास आ जाएगा E बराबर b square plus a square का अंडर रूट बटे बी आ जाएगा। मैं तिरछा गुणा कर देता हूं, तो तिरछा गुणा करने पर देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा। यहां पर मैं लिख रहा हूं बी ई बराबर अंडर रूट में b square plus a square. अब मान रख देते हैं, देखिए बी ई हमें तेरह दिया हुआ था, तेरह रख दिया बराबर अंडर रूट में बी स्क्वायर प्लस ए बारह दिया हुआ है तो ए स्क्वायर एक सौ चवालीस हो जाएगा। तो आपको तो बी स्क्वायर का मान पता करना है या बी बोल सकते हैं। तो यहां पर देखो दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं तभी तो अंडर रूट हटेगा। तो एक सौ उनहत्तर बराबर बी स्क्वायर प्लस एक सौ चवालीस आ जाएगा। तो बी स्क्वायर बराबर आप देखिए आपके पास पच्चीस आ जाएगा। तो आपने क्या देखा कि ए का मान आ गया हमारे पास बारह और बी स्क्वायर आ गया पच्चीस। अब इसमें हम मान लगा देते हैं तो हमारे पास उत्तर आ जाएगा। तो अभी आप देखो कि हमारे पास जो अतिपरवलय का अभीष्ट समीकरण है वो हो जाएगा वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर अर्थात पच्चीस माइनस एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर होता था, लेकिन ए का मान बारह है तो ए स्क्वायर हो जाएगा एक सौ चवालीस बराबर एक, और यही आपका प्रश्न संख्या ग्यारह का उत्तर हो जाएगा। चलिए फिर हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ लेते हैं, प्रश्न संख्या बारह पर। प्रश्न संख्या बारह में दिया हुआ है कि आपको निम्नलिखित में दिए गए प्रतिबंधों को संतुष्ट करते हुए अतिपरवलय का समीकरण लिखना है, जबकि आपके पास नाभियां हैं प्लस माइनस तीन अंडर रूट पांच कॉमा जीरो तथा नाभिलंब जीवा की लंबाई आठ है। अभी आपको नहीं पता कि ये कौन सा अतिपरवलय है, और जरूरत इसलिए हमें पहचानने की क्योंकि नाभिलंब जीवा का फॉर्मूला चेंज हो जाता है अलग अलग अतिपरवलय में। तो आप यदि नाभि में चेक करोगे तो y निर्देशांक जीरो है, इसका मतलब तुरंत समझ में आया कि नाभि x अक्ष पर है। X अक्ष पर नाभि तब होती है जब आपके पास अतिपरवलय का समीकरण कुछ इस तरीके का होता है, एक्स स्क्वायर बटे a square minus y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक। और अब नाभिलंब जीवा की जो लंबाई होती है वो इसमें होती है टू बी स्क्वायर बटे ए। प्रश्न में दिया हुआ है नाभिलंब जीवा की लंबाई आपके पास आठ है, तो आपके पास समझ में आ गया टू बी स्क्वायर बराबर एट गुणा ए आ गया। फिर यदि आप गौर करो तो नाभि होती थी इस अतिपरवलय की plus minus a e comma zero, और जो कि प्रश्न में दी हुई है प्लस माइनस तीन अंडर रूट पांच कॉमा जीरो। तो इस तरीके से तुलना करोगे तो ए ई का मान तीन अंडर रूट पांच आपके पास आ गया। अब आपको देखो एग्जैक्ट मान कभी किसी का अभी तक किसी का नहीं मिला, ना तो ए का मिला ना बी का मिला, लेकिन आपके पास जो फॉर्मूला है वो है ई वाला फॉर्मूला, जिसमें ई का मान होता है अंडर रूट में वन प्लस बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर के बराबर। तो अब देखिए हम क्या करते हैं, इसमें बी स्क्वायर का मान रख देता हूं, तो ई बराबर क्या हो जाएगा, लासा पर ले लेता हूं, तो a square plus b square बटे, अभी तो चलिए मैंने ऐसे ही लिख दिया, अभी मान नहीं रखा है, तो ये ए स्क्वायर का ए आ जाएगा वर्गमूल से बाहर और ए को मैं इधर भेज दूंगा, तो ए ई बराबर अंडर रूट का a square plus b square आपके पास यहां से आ जाएगा।
अब देखिए ए ई का मान हमें तीन अंडर रूट पांच पता है, तो ये तीन अंडर रूट पांच मैंने यहां पर लिख दिया बराबर। देखिए अंडर रूट में ए स्क्वायर का मान हमें नहीं पता है, कोई बात नहीं, हम इसको ऐसे ही रख देते हैं। अब बी स्क्वायर हमें पता है एट ए बटे दो, अर्थात बी स्क्वायर का मान देखो चार ए आ रहा है यहां से, तो बी स्क्वायर का मान मैं यहां चार ए रख देता हूं। और अभी क्या करते हैं, हम दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं ताकि ये वर्गमूल का चिन्ह हट जाए। तो ये आ जाएगा तीन अंडर रूट पांच का वर्ग अर्थात पैंतालीस, क्योंकि नौ इंटू पांच हो जाएगा, ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस चार ए। तो देखिए ए स्क्वायर प्लस चार ए माइनस पैंतालीस बराबर जीरो आ गया। अब यदि यहां पर देखो हमें तो ए का मान निकालना होता है, तो आप किसी भी विधि से निकाल सकते हैं। ए में द्विघात समीकरण बनाएं, या तो आप श्रीधराचार्य विधि से निकालें, या आप गुणनखंड विधि से, या पूर्ण वर्ग बनाकर कैसे भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहां पर क्या करता हूं कि गुणनखंड विधि से निकाल लेता हूं। तो ए स्क्वायर प्लस नौ ए माइनस पांच ए माइनस पैंतालीस बराबर जीरो आ जाएगा। इन दोनों में ए कॉमन लेंगे तो ए प्लस नौ आ गया, माइनस इन दोनों में पांच कॉमन ले लेते हैं तो ए प्लस नौ यहां से आ जाएगा आपके पास, तो बराबर जीरो ये आ गया। फिर आपने देखा कि ए प्लस नौ और दूसरे कोष्टक में आ गया ए माइनस पांच बराबर जीरो। अब यहां पर आप देख रहे हैं कि दो संख्याओं का, या हम बोल सकते हैं दो जो पद है उनका गुणनफल जीरो है, अर्थात दो केस बनेंगे आपके पास, या तो ए प्लस नौ बराबर जीरो या ए माइनस पांच बराबर जीरो। और यहां से भी अगर आप देखें तो आपको मिलेगा ए बराबर माइनस नौ, या यहां से देखोगे तो ए बराबर पांच मिला। अब बात आती है कि कौन सा सही है, क्या दोनों सही हैं या दोनों गलत हैं या कौन सा एक गलत है। तो ए बराबर माइनस नौ ये बिल्कुल ही गलत है। क्यों गलत है अब उसको समझ लेते हैं। ए हमने आपको बताया था टू ए जो होती है वो लंबाई होती है अनुप्रस्थ अक्ष की, तो ए बी तो अनुप्रस्थ अक्ष का आधा हो गया, लंबाई कभी भी नेगेटिव नहीं होती, और हमने आपको वैसे भी बताया ए कभी नेगेटिव नहीं होता है, ए और बी, तो ये तो नेगेटिव आ रहा है, मतलब ये कभी भी नहीं हो सकता। इसका मतलब हम इसको गणना में नहीं लेंगे, या हमने असंभव लिख दिया। इसका मतलब हमें यह समझ में आ गया तुरंत कि ए बराबर पांच आपका सही होना चाहिए ए का मान। अब जब ए बराबर पांच आपके पास आ गया तो देखो हमने यहां से देखा था बी स्क्वायर बराबर फोर ए था, तो बी स्क्वायर बराबर चार गुणा पांच अर्थात बी स्क्वायर बराबर बीस आ जाएगा। अब ए बराबर आ गया मतलब ए स्क्वायर भी बेसिकली हमें मिल गया स्क्वायर करने पर, बी स्क्वायर भी हमारे पास आ गया। अब हमें अतिपरवलय का समीकरण लिखना था, तो हम इस फॉर्मूले में ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के मान रख देंगे। तो देखिए हमारे पास अतिपरवलय का अभीष्ट समीकरण हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर, ए पांच है तो ए स्क्वायर हो गया पच्चीस माइनस वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर एक, और यही आपका इस प्रश्न का अभीष्ट उत्तर हो जाएगा, या हम बोल सकते हैं अतिपरवलय का समीकरण हो जाएगा।
तेरहवें प्रश्न में देखिए बोला गया कि आपको यहां पर भी प्रतिबंधों को संतुष्ट करता हुआ एक अतिपरवलय का समीकरण लिखना है, जबकि आपके पास जो नाभियां हैं वो हैं प्लस माइनस चार कॉमा जीरो तथा नाभिलंब जीवा की लंबाई बारह दी हुई है। तो यहां से देखो y निर्देशांक जीरो, अर्थात समझ में आ गया कि अतिपरवलय कुछ इस तरीके का होना चाहिए, एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक, क्योंकि नाभि एक्स अक्ष पर है, मतलब इस तरीके का अतिपरवलय होना चाहिए। अब आपको पता है ये हो गई plus minus A E comma zero नाभि होती है इसकी, और वो आपको दी हुई है प्लस माइनस चार कॉमा जीरो। ये मैंने इसके हिसाब से लिखी, ये प्रश्न में दी हुई थी उत्तर प्रश्नानुसार। तो ए ई आपके पास देखो चार मिल गया। अब यहां से यदि आप गौर करोगे तो नाभिलंब जीवा की लंबाई बारह है, नाभिलंब जीवा की लंबाई आपके पास होती है टू बी स्क्वायर बटे ए, ये देखो बारह हो गई, तो बी स्क्वायर बराबर देखिए यहां से छह ए के बराबर आ जाएगी। अभी आपको ए और बी किसी का आंसर नहीं मिला, तो अब हमारे पास तो लेकिन एक ही फॉर्मूला रहता है, ई ए और बी में एक रिलेशन, वो होता है ई बराबर अंडर रूट में वन प्लस बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर के बराबर। अब यदि आप यहां पर देखो तो हम क्या करते हैं, लासापा ले लेते हैं, तो ई बराबर देखो ए स्क्वायर का वर्गमूल लूंगा तो ए आएगा, और ये लासापा लेने पर A square plus B square यहां बन जाएगा। ए का गुणा करेंगे ई में तो ए ई बनेगा, ए ई का मान देखो चार आपको पता है, तो अभी हम मान लगा देते हैं तुरंत, चार बराबर अंडर रूट में A square plus B square, देखिए बी स्क्वायर हमारे पास सिक्स ए के बराबर है, तो अगर हम दोनों तरफ वर्गमूल सॉरी वर्ग कर दें तो हमारे पास ये वर्गमूल का चिन्ह हट जाएगा, तो हमारे पास क्या हो जाएगा देखिए चार का वर्ग मतलब सोलह हो जाएगा इधर हमारे पास, और ये हो जाएगा बराबर में ए स्क्वायर प्लस छह ए, तो ए स्क्वायर प्लस छह ए माइनस सोलह बराबर जीरो आ गया, तो ये आ गया ए प्लस आठ कोष्टक में और दूसरे कोष्टक में ए माइनस दो बराबर जीरो। तो अगर आप यहां पर देखोगे तो ए के दो मान आए, ए बराबर माइनस आठ या ए बराबर दो आया। अब आपको समझ में आ रहा है ए बराबर माइनस आठ तो कभी भी नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि हम जानते हैं ए और बी के मान धनात्मक लिए जाते हैं, तो इसलिए हमने इसको नेग्लेक्ट कर दिया, अर्थात गणना में ही नहीं लिया। इसका मतलब हमें ए बराबर दो अपना ले लेना है वैल्यू में। अब यदि ए बराबर दो आपके पास आ गया तो देखिए बी स्क्वायर का मान तुरंत आपके पास छह गुणा दो अर्थात बारह आ जाएगा। ए बराबर आ गया, बी स्क्वायर का मान आ गया। तो अब आपको इस फॉर्मूले में, क्योंकि यही तो अतिपरवलय का समीकरण था, आप इसमें ए और बी के मान लगा दोगे। तो एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर, ए का मान दो था तो ए स्क्वायर देखो चार लिख दिया, माइनस वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर एक। और यही देखिए आपका प्रश्न संख्या तेरह में जो अतिपरवलय पूछा गया था उसका समीकरण हो जाएगा।
अब चलिए प्रश्न संख्या चौदह की तरफ हम आते हैं। देखिए प्रश्न संख्या चौदह में आपको बोला गया है कि निम्नलिखित में दिए हुए प्रतिबंधों को संतुष्ट करते हुए अतिपरवलय का आपको समीकरण ज्ञात करना है, जबकि आपके पास शीर्ष दिया हुआ है प्लस माइनस सात कॉमा जीरो तथा उत्केंद्रता आपको दी हुई है चार बटे तीन। अब यहां से देखो अभी आपको समझ में नहीं आ रहा है कि ये कौन सा परवलय है, मतलब जिसमें एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर धनात्मक होता है या ऋणात्मक होता है, ये नहीं पता। तो आप क्या देखोगे, शीर्ष के निर्देशांक या नाभि के दिए होते हैं तो वो देखते हैं। तो शीर्ष के निर्देशांक देखो, हमें वाई निर्देशांक देखो जीरो दिया हुआ है, तो वाई निर्देशांक यदि जीरो दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे यहां से कि हमें तुरंत समझ में आ जाएगा कि ये हमारे पास शीर्ष एक्स अक्ष पर है, अर्थात जो अतिपरवलय होगा वो होगा एक्स स्क्वायर बटे A square minus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक वाला। ये वाला देखिए अतिपरवलय हमें समझ में आ गया तुरंत, जिसमें इसेंट्रिसिटी अर्थात उत्केंद्रता दी हुई है चार बटे तीन। अब इस अतिपरवलय का यदि शीर्ष लिखते थे तो हमारे पास आता था plus minus A comma zero. अब प्रश्न में हमें कितना दिया हुआ है ये शीर्ष, प्लस माइनस सात कॉमा जीरो। तुलना करेंगे तो देखिए हमारे पास ए का मान कितना आ गया, यहां से सात आ गया। अब ए आ गया, ई आ गया हमारे पास, तो हमें तो क्या करना होगा, बी का मान भी निकालना होगा कैसे भी ना कैसे, तभी तो हम इसमें रख पाएंगे। तो अब हम क्या करते हैं, फॉर्मूला लगाते हैं ए ई और बी में जो संबंध होता है, इसेंट्रिसिटी मतलब उत्केंद्रता का फॉर्मूला, ये हो जाएगा अंडर रूट में एक प्लस बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर के बराबर। अब यहां से आप एक बात ये गौर करो, ई का मान कितना है चार बटे तीन बराबर अंडर रूट में one plus B square, B का मान हमें नहीं पता है तो हमने बी स्क्वायर को ऐसे ही रखा, ए पता है हमें सात है तो ए स्क्वायर उनचास हमने यहां कर दिया। अब यदि आप देखो यहां से तो हम क्या करते हैं, वर्गमूल हटाएंगे तो स्वाभाविक सी बात है हम दोनों तरफ वर्ग करेंगे, तो ये हो गया सोलह बटे नौ बराबर उनचास प्लस बी स्क्वायर बटे उनचास, ये आपके पास आ गया यहां से। फिर यहां से अगर आप देखो तो हमें तो बी स्क्वायर का मान निकालना है, तो अभी हम क्या करते हैं तिरछा गुणा कर देते हैं, तो उनचास का गुणा सोलह से करेंगे, तो उनचास का गुणा देखिए सोलह से करते हैं तो सोलह गुणा नौ चार और ये सात सौ चौरासी आ गया बराबर उनचास गुणा नौ करेंगे तो ये आ गया एक और ये चार सौ इकतालीस आ गया प्लस बी स्क्वायर आ गया। और यहां से देखिए बी स्क्वायर आपके पास हो जाएगा तीन चार तीन अर्थात तीन सौ तैंतालीस के बराबर। अब आपने देख लिया कि बी स्क्वायर तो हमारे पास तीन सौ तैंतालीस के बराबर आ चुका है। अब हमें क्या करना है कि ए का मान आ गया था हमारे पास, हमारे पास बी स्क्वायर का मान भी आ गया। अब अतिपरवलय का समीकरण जो ये हमारे पास दिया हुआ है इसमें ए और बी के मान हम फिट कर देंगे। तो देखिए हमारे पास यहां से ये नौ बी स्क्वायर आएगा, हमने इसको गलती कर दी, प्लस नौ बी स्क्वायर आएगा क्योंकि आपने नौ का गुणा किया है, तो नौ बी स्क्वायर बराबर तीन सौ तैंतालीस आ जाएगा, तो बी स्क्वायर तीन सौ तैंतालीस बटे नौ आ जाएगा हमारे पास। अब मान लगा देते हैं ए और बी के, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर। देखिए ए का मान हमारे पास कितना है, सात है, तो उनचास हो गया, A square minus Y square बटे बी स्क्वायर का मान है तीन सौ तैंतालीस बटे नौ बराबर एक हो गया। आप चाहो तो वैसे इतना उत्तर छोड़ दीजिएगा, लेकिन थोड़ा सा सरल कर दें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। देखिए एक्स स्क्वायर बटे उनचास माइनस नौ वाई स्क्वायर बटे तीन सौ तैंतालीस बराबर एक आ गया। और इसमें भी आप सरल कर सकते हैं इसको भी, कैसे, देखिए लासापा ले लेते हैं, लासापा हमारे पास तीन सौ तैंतालीस आएगा, तो ये आ जाएगा सात एक्स स्क्वायर माइनस नौ वाई स्क्वायर बराबर एक, या हम इसे अब देखिए लिख सकते हैं सात एक्स स्क्वायर माइनस नौ वाई स्क्वायर बराबर तीन सौ तैतालीस। तो आप इतने जो मैंने लिखे हैं, आप इनमें से कोई भी उत्तर लिख सकते हैं, सभी उत्तर आपके पास सही ही माने जाएंगे। जैसे आप ये उत्तर भी लिख सकते थे, आप चाहो तो ये वाला उत्तर भी लिख सकते थे, आप चाहो तो ये उत्तर भी लिख सकते थे, लेकिन कोशिश किया करिए कि जितना सरल हो सके उतना सरल हम करेंगे। तो देखिए अब हम प्रश्नावली 11.4 का सबसे अंतिम प्रश्न अर्थात प्रश्न संख्या 15 को हल करेंगे। चलिए इस प्रश्न को पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित में दिए गए प्रतिबंधों को संतुष्ट करते हुए अतिपरवलय का समीकरण आपको लिखना है, जबकि आपके पास देखिए नाभियां दी हुई हैं zero comma plus minus under root दस तथा आगे बोला गया कि ये दो कॉमा तीन से होकर जाता है। दो कॉमा तीन से होकर जाता है का मतलब ये हुआ कि अतिपरवलय पर दो कॉमा तीन कहीं ना कहीं जरूर आ रहा होगा उसकी बाउंड्री पर। अब ये देखो, हमें ये नहीं पता अभी कि अतिपरवलय कैसा वाला है हमारे पास। या तो दो तरीके के अतिपरवलय होते हैं, या तो एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर वाला पद पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो। अब उसको पहचानने के लिए आप तुरंत समझेंगे यहां पर कि आप देखो यहां पर एक्स निर्देशांक जीरो दिया हुआ है नाभियों का, इसका मतलब नाभि हमारे पास वाई अक्ष पर है, अर्थात आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि अतिपरवलय कुछ इस तरीके की आकृति बना रहा होगा। तभी तो देखिए वाई अक्ष पर नाभियां आती हैं, अर्थात अगर वाई अक्ष पर नाभियां हैं, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि अतिपरवलय का समीकरण हो गया वाई स्क्वायर बटे B square minus X square बटे ए स्क्वायर बराबर एक, ये आपके पास समीकरण हो गया। अब इस समीकरण के आधार पर तो आप देखोगे कि आपको नाभियां दी हुई हैं zero comma plus minus under root दस, लेकिन यहां पर आपकी नाभियां होती हैं zero comma plus minus B E. तो देखिए जब तुलना करोगे तो ये आ गई zero comma plus minus under root दस प्रश्न के हिसाब से। बीई का मान आपको तुरंत समझ में आ जाएगा अंडर रूट दस के बराबर आ गया।
अब क्या करेंगे कि हमारा जो समीकरण एक है, यही तो हमारा एक तरीके से अतिपरवलय का समीकरण होना चाहिए, बस ए स्क्वायर और बी स्क्वायर कैसे भी हमें पता लग जाए। हमें ये पता है लेकिन ये दो कॉमा तीन से होकर गुजरेगा, अर्थात हम बोल सकते हैं कि दो कॉमा तीन इस समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो मैंने यहां लिख दिया दो कॉमा तीन से गुजारने पर। तो अब देखो x की जगह दो और y की जगह तीन लगा देंगे, तो y की जगह तीन लगाओ तो ये आ जाएगा नौ बटे बी स्क्वायर माइनस x की जगह दो लगाएंगे तो चार बटे ए स्क्वायर बराबर एक। अब यहां पर देखो बी ई दिया हुआ है, बी स्क्वायर दिया हुआ है, तो कैसे भी आप कोशिश करो कि या तो पूरे किसी को बी स्क्वायर में बदल लो या ए स्क्वायर में बदल लो, कुछ ऐसा करो। तो मैं क्या करता हूं कि साइड में इसको रफ वर्क में कुछ इस तरीके से फॉर्मूला हमें पता है ई का, ये हो जाएगा वन प्लस ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर का वर्गमूल। अब देखिए मैं यदि लासापा ले लूं तो ई बराबर ये आ जाएगा B square plus A square इसका वर्गमूल बटे बी। तिरछा गुणा करूंगा तो बी का गुणा ई से करूंगा तो बी ई बनेगा और बी ई रूट दस है, तो ये हो गया रूट दस बराबर अंडर रूट का B square plus A square, अर्थात B square plus A square दस के बराबर आ गया। तो आपको देखो ये समझ में आ गया तुरंत कि आप क्या करो कि किसी भी एक की वैल्यू निकाल लो यहां से, ए स्क्वायर की या बी, किसी एक की निकाल लो, आपके ऊपर निर्भर करता है। जैसे मान लीजिएगा मैंने बी स्क्वायर की वैल्यू निकाल ली यहां से, कितनी आ जाएगी दस माइनस ए स्क्वायर। अब जो बी स्क्वायर की वैल्यू दस माइनस ए स्क्वायर आई है वो मैं यहां रख देता हूं, तो ताकि मेरा पूरा जो समीकरण है वो ए में बन जाए। देखो नौ बटे बी स्क्वायर का मान दस माइनस ए स्क्वायर रख दिया, माइनस चार बटे ए स्क्वायर बराबर एक हो गया। लासापा ले लेते हैं अब हम, तो देखो नौ ए स्क्वायर माइनस चार गुणा दस माइनस ए स्क्वायर बटे ए स्क्वायर गुणा दस माइनस ए स्क्वायर, ये आपके पास आ गया बराबर एक आ गया। अब यहां से थोड़ा सा सरल करते हैं तो अंश में आ जाएगा नौ ए स्क्वायर माइनस चालीस प्लस चार ए स्क्वायर, और देखो ये जो पूरा पद है इसको हम पक्षांतर करेंगे तो गुणा में बदल जाएगा एक के संग, तो ये हो जाएगा दस ए स्क्वायर माइनस ए की घात चार। देखिए मैंने गुणा कर दिया ए स्क्वायर का दस से और ए स्क्वायर का माइनस ए स्क्वायर से। फिर यदि आप देखो यहां से तो ए की घात चार, मतलब इन सभी पदों को मैं बाईं तरफ पक्षांतर कर देता हूं, तो ए की घात चार आ गया ये। अब देखो नौ और चार तेरह ए स्क्वायर ये है, दस ए स्क्वायर को इधर भेजा है तो माइनस का दस ए स्क्वायर हो गया बेसिकली, तो प्लस का तीन ए स्क्वायर बचा, माइनस का चालीस बचा, बराबर जीरो आ गया। अब यहां पर छात्रों को यह दिक्कत आएगी कि अब इसको कैसे सॉल्व करें, क्योंकि ये द्विघात समीकरण तो नहीं रहा। लेकिन अगर थोड़ा सा हम इसमें सोचें तो यदि हम ए स्क्वायर को कुछ टी मान लें अपनी तरफ से, तो हमारे पास देखो क्या होगा, टी स्क्वायर हो गया क्योंकि ए स्क्वायर का ही तो स्क्वायर है एक ही घात चार, प्लस तीन ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर को तो टी माना है, माइनस चालीस बराबर जीरो आ गया। तो लासापा ले वो सॉरी गुणनखंड विधि से करूंगा तो टी प्लस आठ एक गुणनखंड आएगा और टी माइनस पांच एक गुणनखंड आएगा, बराबर जीरो आपने कर दिया। तो यहां से देखिए आपको मिल गया टी बराबर माइनस आठ या टी बराबर पांच।
अब एक्चुअल में टी थोड़ी निकालना था आपको, आपको तो ए स्क्वायर निकालना था। तो देखो टी का मान क्या है, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर बराबर माइनस आठ आया, या यहां से देखो ए स्क्वायर बराबर पांच आया। आपको तुरंत यहां से समझ में आना चाहिए कि ए स्क्वायर तो ऋणात्मक आ रहा है, और ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि पहली बात तो ए ही धनात्मक होना चाहिए और किसी संख्या का स्क्वायर तो वैसे भी ऋणात्मक में नहीं आना चाहिए अगर हम वास्तविक संख्याओं की बात कर रहे हैं। अर्थात ए स्क्वायर बराबर पांच ये हमारा एक्सेप्ट हो जाएगा, मतलब हम इसको गणना में यूज करेंगे। ए स्क्वायर बराबर पांच देखिए अब आपके पास यदि आ गया तो अब देखो बी स्क्वायर का मान यहां से हम निकालेंगे, तो बी स्क्वायर देखिए कितना आ जाएगा, टेन माइनस ए स्क्वायर था, तो बी स्क्वायर बराबर देखिए दस माइनस ए स्क्वायर का मान पांच है, तो बी स्क्वायर का भी मान आपके पास पांच आ जाएगा। तो इस तरीके से देखा आपने कि ए स्क्वायर और बी स्क्वायर दोनों के मान आपके पास आ गए हैं। तो अब यहां पर आप बहुत आसानी से अतिपरवलय का फॉर्मूला लिख सकते हो, बस समीकरण संख्या एक में ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का मान रख दीजिएगा, तो आपके पास आ जाएगा वाई स्क्वायर बटे पांच माइनस एक्स स्क्वायर बटे पांच बराबर एक। और अगर आप लासापा लेंगे तो आपके पास आ जाएगा y square minus x square बराबर पांच। तो आप इसमें से कोई सा भी उत्तर लिख सकते हैं, चाहे ये लिख दो y square minus x square बराबर पांच, या फिर आप लिख सकते हो वाई स्क्वायर बटे पांच माइनस एक्स स्क्वायर बटे पांच बराबर एक। दोनों ही उत्तर आपके पास बिल्कुल सही माने जाएंगे। वैसे तो आपका देखिए उत्तर आ गया, बस मैं आपको एक एडिशनल इंफॉर्मेशन देना चाह रहा हूं प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए कि ऐसे अतिपरवलय जिनमें ए स्क्वायर और बी स्क्वायर दोनों के मान समान होते हैं उनको हम आयतीय अतिपरवलय भी बोल सकते हैं। तो ये हमारे पास आयतीय अतिपरवलय हो जाएगा एक तरीके से, क्योंकि आप देखो ए स्क्वायर का जो मान आ रहा है वही बी स्क्वायर का मान आ रहा है, तो इसलिए इनको आयतीय अतिपरवलय भी बोल सकते हैं।